हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ दीपक और आपके अपने चैनल डीके राइडिया में स्वागत है दोफ तो आज हमारे पास है हीरो की ब्रेंड न्यू बाइक हीरो पैसन प्रोट 22 मॉडल इसे आप फ्रेंट से देख रहे हैं इसमें क्या बदलाव किया नए फीचर्स मिलते हैं इन इसके फुल स्पेसिफिकेशन फीचर्स प्राइस सभी के बारे में बात करेंगे तो बात करते हैं हम इसके फ्रेंट से यहां पर आपको फ्रेंट में ब्लैक कलार का आपको वाजर मिलता है हीरो की ब्रेंडिंग मिल जाती है 3D में है यहां पर यहां से आप देख सेटे हैं ऐसे ग्रेय कलर का आपको पार्ट मिलता है जो कि काफी स्क से लू को इनहिंज करता है साइड में आपके इंडिकेटर मिल जाते हैं यहां पर साइड में कुछ भी नहीं मिलता है यहाँ पर dummy piece मिल जाती है बात करते हैं इसके head lamp की तो इसमें आपको 30-35 watt का hyalogen bulb मिलता है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि gloss के अंदर कुछ design दी गई है जो काफी अच्छी है और यहाँ से आपको number plate लगाने के लिए जगे मिल जाती है बात करते हैं इसके suspension की तो यहाँ पर आपको front में conventional fork मिल जाता है यह disc variant है यहाँ पर fender दिया गया fender काफी मजबूत और hero की build quality काफी बढ़िया है बात करते हैं इसके front tire की तो यहाँ से आप देख सकते हैं 818 यहाँ पर 18 inch के alive hill मिल जाते हैं और यह आपको tubeless tire मिलते हैं यहाँ से यह disc variant है तो इसमें आपको 240 mm की disc brake मिल जाती है और यहाँ पर reflector मिल जाता है काफी अच्छे reflector है और इस यह जो tire मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पर MRF के jay पर मिल जाते है बदलाव किये गए हैं तो 2022 में उनके बारे में बात करेंगी यहाँ से आप देख सकते हैं malfunction light side stand cut off मिलता है यहाँ पर turn indicator और just उसके नीचे high beam नीचे neutral की light जो indicator है मिल जाता है और यह instrument cluster आपको semi digital montre that semi digital घ्रिमेंट प्लैस्टर मिल जाता है यहाँ से आपको pole speedometer मिलता से आणनलोग और जहाँ से Пр्फुली मीटर मिल जाता है यहाँ पर stays और डीटलोंवीटर मिल जाता है और सभिसेंट को आपको好好 camera चेराइट की बटन भी मिल जाती है यहाँ पर यहां से गृप भी इसके के बढ़िया मिलती है और यहां से आप देख सेकते हैं इसमें पासिंग राइड भी लो बीम टैनि इंडिकेटर होर्न की स्विच मिलती हैं यहां पर इसके हैंडल बार जो है सिंगल पिस मिल जाता है यहां पर हीरो की ब्रेंडिंग मिल जाती है यह डिस्क वेरियंट है तो यहां पर मास्टर सिलेंडर और इसके जो और वियम है काफी अच्छे मिल जाती है इसके राइड हैंडल बार में अक्सल इस्टाइड के स्वि यहां पर आपको टैंक एक्स्टेंशन काफी लंबा मिल जा रहा है, यहां पर आपको पैसन की ब्रेंडिंग मिल जा रही है, और यहां से आप देख सेखते हैं, प्रो की ब्रेंडिंग मिल जा रहा है, यहां पर आपको डुल टोन कलर में मिल जा रहा है, ग्रेव बिद ब्लैक कालर कॉंबिनेशन मिलता है इसका जो माईलेज है 55 से 60 अराम से निकाल देगी तो काफी बढ़िया बाइक है बात करते हैं हम इसके इंजन की तो इसमें आपको 113 सीसी का सिंगल स्लिंडर एयर कुल्ड बीए 6 फ्यूल इंजेक्टेड सिस्टम मिल जाता है यहां से आप मिलता है यहां से आप देख सकते हैं इसमें आपको चार गियर बॉक्स का सिस्टम मिल जाता है यहां से आपको साइड इस्टेंड कटाफ का सिस्टम देखता है तो बात करेंगे इसके सीट की तो सीट इसकी काफी लंबी मिल जाती है काफी कुशन सीट है यहां से और काफी मिफ्ल नहीं प्राइटर को अपर प्राइडर प्राइडर्लम नहीं हो गी। यह से आप देख सकते हम आइथरियस की ब्रेंडिग मिल के हैं। यह पर हीरो की ब्रेंडिग मिल जाके हैं। और इसका हिल्वर कलर की स्ट्ट ही जो मिल जा जाती है Prest इसका बड़ी कलर में मैंच मिल जाता है बात करते हैं इसके चैन कवर जाएंऑ को तो आपको ये चैन कवर प्लस्टिक का minimizing मिलता है रियर संस्पेंशन आपको जो मिलते है ये दिए यह को टुइन सॉक अबजर्बर मिलते हैं यहां पर female footrest यह लगा हुआ है जो इसके साथ मेटाइज कर दिया जाएगा और यह साडीगाट मिल जाता है यहां से आप देख सकते हैं यह सीट ओपन करने के लिए लॉक भी मिल जा रहा है बात कर लेकि हम इसके रियर की तो यहां से आपको hero की branding मिल जाती है यहां से इसका hero का tell lamp मिल जाता है काफी सुंदर और unique design में दिया गया है यहां पर number plate के लिए light मिलती है, reflector मिलता है, number plate लगाने के लिए जगे भी मिल जाती है तो रियर कुछ इसकार है, बात करें हम इसके दूसरे profile में तो यहां से कुछ ऐसी दिखती है भाई यहां से आपको hero की branding और silver strip मिलती है, यहां से right में भी आपको i3S की branding, red color के इसके suspension मिलते है रियर टायर आपको MRF का मिल जाता है और इसका size मिल जाता है आपको 818 का मिल जाता है और इसमें जो यहां से आप देख सकते हैं इसका adjust है, adjust काफी बढ़िया है इसमें muffler guard अभी लगा नहीं है, यह भी लग जाएगा फर्चेज करने पर यहां से इसका rear brake आपको 130 mm का drum brake मिल जाता है यहां से आपको कीक भी इस बाइक में मिलती है, स्टेल्फ भी आपको मिल जाता है यहां से देखने पर आपको बीच सिक्स बाइक पता चल जाएगा बीच सिक्स बाइक है यह बाइक नो डाउट आप खरीच सकते हैं अकर आप इससे खरीदना चाहते हैं तो बिल्कुल ही खरीच सकते हैं और इसके फ्रंट से में आपको ORVM डिजाइन दिखा दो तो यहां से आप देख सकते हैं ORVM इसके ऐसे मिलते हैं काफी अच्छे डिजाइन में यहां से इसे मैं ON कर लेता हूँ तो बाइक ON हो गई है और इसका मैं आपको साउंड सुना दे रहा हूँ तो यहां से मैंने आपको इंजान का साउंड और एकजाइस साउंड दोनों ही सुना दिये हैं अब ही हम इसमें देखेंगे कि एक साइड स्टेंड कटाफ वर्क कैसे करता है तो आप यहां देख सकते हैं स्टेंड लगावा फिर भी बाइक ON है तो यहां पर न्यूट्रल का इंडिकेटर जब तक जलेगा तब तक यह बाइक ON रहेगी बट जैसे हमें इसमें गियर लगाएंगे वैसे यह बाइक बंद हो जाएगी तु है यहां पर इस टैंड लगा वह इससे हटा देता हूँ कि देख सकते हैं है और बंद हो गया अब गया इंग его देता हूँ थम्हों रहा यहां से आप देख सकते हैं फोल्ग कर दो है और अलगा और मैं यहां से इस unemployment को नीचे लगा दूर गाया cannot तो देख सकते हैं यह बाइक बंद हो गई ऐसे कुछ वर्क करता है और बात करेंगे हम इस बाइक के आउन रोड प्राइस की तो इसमें आपको जो आउन रोड प्राइस है डिस्क वेरियंट आपको अठासी हजार तुपई की मिल जाएगी और इसका जो ड्रम वेरियंट है व जो डाउट यह बाइक आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बरता है थैंक फार वाचिंग थैंक यू फ्रेंट्स